तो हेलो my dear students, आज के इस क्लास में हम लोग NPO में Fund Based Accounting को डिटेल में अच्छे से समझेंगे ताकि आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो सके और आप इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर सके। तो मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हो परफेक्ट टैक्स एंड अकाउंटिंग सॉल्यूशंस। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो बच्चों ये जो Fund Based Accounting है बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, इसे आपको बस अच्छे से समझ लेना है, ठीक है। तो जो भी NPO होते हैं उसमें क्या होता है, उसमें फंड रिसीव होते हैं, ठीक है। अब ये जो फंड है बच्चों ये दो प्रकार के हो सकते हैं। एक हो सकता है जनरल फंड, जिसका यूज आप कहाँ पे कर सकते हैं, तो उसका यूज आप कहीं भी कर सकते हैं, किसी भी काम के लिए आप उसका यूज कर सकते हैं। और एक होता है स्पेशल फंड। स्पेशल फंड का क्या काम होता है कि जिस काम के लिए वो फंड आया है उसी काम में उसका यूज करना है, ठीक है। एक होता है जनरल फंड, एक होता है स्पेशल फंड। जनरल फंड का यूज आप कहीं पे भी कर सकते हैं, किसी भी काम में कर सकते हैं। और स्पेशल फंड में क्या होगा कि जिस काम के लिए वो फंड आया है, ठीक है, जैसे बिल्डिंग बनाने के लिए अगर वो फंड आया है तो उसका यूज आप सिर्फ बिल्डिंग बनाने के लिए ही करेंगे। मैच कराने के लिए अगर कोई फंड आया है तो उसका यूज आप सिर्फ मैच कराने के लिए ही करेंगे, ठीक है। अगर कोई पवेलियन बनाने के लिए फंड आया है तो उसका यूज आप सिर्फ पवेलियन बनाने के लिए करेंगे, ना कि उसका यूज आप मैच कराने के लिए भी कर लें। समझ में आया? यानी कि स्पेशल फंड जो भी होता है, जो भी स्पेसिफिक फंड होता है, उसका यूज आप कहाँ कर सकते हैं, तो जिसके लिए वो फंड आपके पास आया है वहीं पे आप उसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी के लिए हम बनाते हैं Fund Based Accounting, उसी फंड के लिए हम बनाते हैं Fund Based Accounting. जैसे बिल्डिंग बनाने के लिए अगर कोई फंड आया है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक अलग से अकाउंट ओपन कर देंगे, ठीक है, और उसी अकाउंट में उससे रिलेटेड सारे ट्रांजेक्शन्स को करेंगे, ठीक है। और उस अकाउंट को हम दिखाएंगे कहाँ पे, तो उसे हम दिखाएंगे बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। स्पेशल पर्पस के लिए कोई भी फंड अगर आता है तो उसे हम स्पेशल पर्पस फंड कहते हैं, स्पेसिफिक फंड कहते हैं, और उसी फंड को अकाउंटिंग करने के लिए हम Fund Based Accounting का यूज करते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम, तो इसमें हम एक सेपरेट अकाउंट बनाते हैं और उससे रिलेटेड जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं हम उसी में कर लेते हैं। और इस अकाउंट को दिखाते कहाँ पे हैं, तो बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में दिखाते हैं, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है। अब हम लोग सीखेंगे कि Fund Based Accounting आखिर हम करते कैसे हैं। तो कुछ एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिया है, तीन एग्जाम्पल लिया है। अगर आप तीनों एग्जाम्पल को अच्छे से समझ लेते हैं तो ये टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले एग्जांपल में बच्चों करा है कि टूर्नामेंट फंड आया है आपके पास दो लाख रुपया, ठीक है। इस फंड को आपने कहीं पे इन्वेस्ट कर दिया है, उस पर आपको इंटरेस्ट मिल रहा है दस परसेंट के हिसाब से। साथ में कुछ एडिशनल फंड भी आया है, यानी कि टूर्नामेंट फंड के लिए दो लाख रुपया पहले से आया हुआ था, बाद में फिर एक लाख रुपया और आया आपके पास, ठीक है।
उसके बाद क्या करा बच्चों कि टूर्नामेंट कराने में आपको दो लाख अस्सी हजार रुपया एक्सपेंस हुआ है, ठीक है। तो इसका आपको कैलकुलेशन करना है, कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। हमने यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्मेट तैयार किया है, ज़रूरत के हिसाब से आप इस फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये कोई प्रिस्क्राइब फॉर्मेट नहीं है, ये जस्ट एक छोटा सा स्टेटमेंट है, ठीक है। तो ज़रूरत के हिसाब से क्वेश्चन में जिस तरह का आइटम्स आपको दिए होंगे उस हिसाब से आप इसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टूर्नामेंट फंड लिखेंगे, कितना आया है, दो लाख, है ना। तो ये हमने यहाँ पे दो लाख लिख दिया। उसके बाद इस टूर्नामेंट फंड पे आपको इंटरेस्ट मिला। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि ये जो टूर्नामेंट फंड था इस पे आपको इंटरेस्ट मिला है, तो इससे रिलेटेड जो भी इनकम होगा, इससे रिलेटेड जो भी एक्सपेंस होगा, उन सभी को आपको इसी में ऐड करना है और लेस करना है। तो यहाँ पे इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है यानी कि इनकम हो रहा है, तो क्या करेंगे, इस फंड में हम इसे ऐड कर लेंगे, ठीक है। दस परसेंट के हिसाब से आपको इंटरेस्ट रिसीव हुआ है, तो दो लाख का दस परसेंट बीस हजार रुपया, ठीक है। तो इस बीस हजार रुपया को हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, क्लियर है। उसके बाद बच्चों क्वेश्चन में क्या करा है, एडिशनल फंड एक लाख रुपया और आपको रिसीव हुआ है, तो इसे भी हम क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, इसे भी हम इसी फंड में ऐड कर लेंगे, क्लियर है। तो टोटल फंड आपके पास कितना है, तीन लाख बीस हजार रुपया आपके पास टोटल फंड है, क्लियर है। अब बच्चों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि टूर्नामेंट एक्सपेंस कितना था, दो लाख अस्सी हजार रुपया, तो इसे क्या करेंगे आप, लेस करेंगे ना। टूर्नामेंट एक्सपेंस हो गया दो लाख अस्सी हजार रुपया, तो इसे आप क्या करेंगे, इसमें से घटा लेंगे दो लाख अस्सी हजार, ठीक है। घटाने के बाद कितना अमाउंट बचा, चालीस हजार रुपया बचा। तो ये जो चालीस हजार रुपया है इसे आप कहाँ पे दिखाएंगे, तो इसे आप बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में यहाँ पे दिखाएंगे, ठीक है। आप इसे इस तरह से डिटेल में भी यहाँ पे लिख सकते हैं लायबिलिटी साइड में कि टूर्नामेंट फंड मेरे पास इतना था, उस पर इंटरेस्ट, इतना इंटरेस्ट मिला, एडिशनल फंड इतना आया, उसमें से इतना टूर्नामेंट एक्सपेंस हुआ, और बैलेंस हमारे पास कितना बचा, तो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ बैलेंस बचा, क्लियर है। तो इस तरह से आप Fund Based Accounting करेंगे। अब बच्चों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो हमने स्टेटमेंट बनाया इसे आप अकाउंट के फॉर्म में भी बना सकते हैं, ठीक है। जिस तरह से आप कोई अकाउंट बनाते हैं उस तरह से भी आप इसे बना सकते हैं, और वहां से भी आप क्लोजिंग बैलेंस को निकाल करके आप बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में लिख सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं बच्चों। दूसरा एग्जाम्पल में क्या करा है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, टूर्नामेंट फंड है दो लाख रुपया, तो हमने यहाँ पे दो लाख रुपया लिख दिया, क्लियर है। इंटरेस्ट दस परसेंट कितना हो जाएगा, बीस हजार ना, ये हमने लिख दिया। एडिशनल फंड कितना है, एक लाख रुपया, ये भी हमने लिख दिया। अब बच्चों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो टूर्नामेंट एक्सपेंस है कितना है, तीन लाख पचास हजार रुपया है, जबकि आपके पास फंड कितना है, तीन लाख बीस हजार रुपया ही फंड है, है ना। तो हमने यहाँ पे लिख दिया तीन लाख पचास हजार रुपया। तीन लाख पचास हजार रुपया का आपने खर्च कर दिया, जबकि आपके पास कितना पैसा था, तीन लाख बीस हजार रुपया ही था। तो यहाँ पे तीस हजार रुपया एक्स्ट्रा खर्च हुआ है, तो इसे हम एक्सपेंस मान लेंगे और इसे हम कहाँ पे दिखाएंगे, तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के डेबिट साइड में, यानी कि एक्सपेंस साइड में दिखाएंगे। समझ में आया बच्चों, ये बात आपको समझ में आया? यहाँ क्या हो रहा है कि आपके पास तीन लाख बीस हजार रुपया ही फंड था, लेकिन आपने एक्सपेंस ज़्यादा कर दिया। तो जितना ज़्यादा आपने एक्सपेंस किया है उसे आप कहाँ पे दिखाएंगे, तो उसे आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के एक्सपेंडिचर साइड में दिखा देंगे। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे बैलेंस शीट में देख सकते हैं बच्चों कि टूर्नामेंट एक्सपेंस था, इंटरेस्ट है, यहाँ पे एडिशनल फंड है, और टोटल अमाउंट तीन लाख बीस हज़ार है और टूर्नामेंट एक्सपेंस तीन लाख पचास हज़ार रुपया हुआ है। ठीक है, लेकिन बैलेंस शीट में आपको तीन लाख पचास हज़ार रुपया नहीं दिखाना है, आपको कितना दिखाना है, तीन लाख बीस हजार रुपया। जितना फंड आपके पास है उतना ही फंड आप यहाँ पे एक्सपेंस करेंगे और बैलेंस इसका नील होगा। तो जो तीस हजार रुपया बचा उसे आप कहाँ दिखाएंगे, तो उसे आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के टूर्नामेंट एक्सपेंस में इस तरह से तीस हजार रुपया दिखाएंगे। क्लियर है? तो इस तरह से आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब बच्चों हम लोग तीसरा एग्जांपल देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आपको समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो इस एग्जांपल में बच्चों क्या करा है कि accounting treatment of fund when an asset is created, है ना। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर किसी फंड से अगर किसी फंड से कोई एसेट जनरेट होता है, कोई एसेट क्रिएट होता है, तो आप उसका अकाउंटिंग कैसे करेंगे, आइए देखते हैं। देखिए यहाँ करा है कि बिल्डिंग फंड के लिए आपको दस लाख रुपया मिला है, तो हमने यहाँ पे बिल्डिंग फंड में दस लाख रुपया दिखा दिया। ठीक है, हमने यहाँ पे सब फार्मूला लगा रखा है, इसलिए ये ऑटोमेटिक बैलेंस शीट में भी आपको दिख जाएगा। ठीक है, चलिए इंटरेस्ट आपको मिला है दस परसेंट, इसका दस परसेंट आपको इंटरेस्ट मिला है एक लाख रुपया। ठीक है, एडिशनल फंड कितना है, पाँच लाख रुपया है, तो ये भी हमने लिख दिया। तो टोटल फंड आपके पास कितना है, सोलह लाख रुपया टोटल फंड है। ठीक है, अब क्या हुआ बच्चों कि आपने बिल्डिंग बनाना शुरू किया और बिल्डिंग बनाने में अभी तक दस लाख रुपया खर्च हो चुका है, लेकिन बिल्डिंग अभी पूरा तैयार नहीं हुआ है, इन प्रोग्रेस है। ठीक है, तो दस लाख रुपया आपने बिल्डिंग बनाने में खर्च कर दिया है अभी तक, तो यहाँ पे हम लिखेंगे लेस कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग दस लाख। बैलेंस कितना बचा, छह लाख रुपया ये बैलेंस यहाँ पे बचा है, जिसे हम कहाँ पे दिखाएंगे, तो बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में दिखाएंगे, जो कि यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पे आप बहुत ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आपको समझना है। ठीक है, देखिए बिल्डिंग फंड था 10 लाख, 1 लाख रुपया इंटरेस्ट, 5 लाख रुपया एडिशनल फंड, टोटल 16 लाख रुपया। एक्सपेंस कितना आपने कर दिया, 10 लाख रुपया एक्सपेंस कर दिया और बैलेंस आपके पास 6 लाख रुपया बचा हुआ है। अब ध्यान क्या देना है आपको कि ये जो 10 लाख रुपया आपने खर्च किया, इसे खर्च करने से क्या हुआ, आपके NPO में, आपके NPO में एसेट जनरेट हुआ है ना, 10 लाख रुपया का एसेट जनरेट हुआ। तो इसे हम यहाँ पे एसेट साइड में दिखाएंगे बिल्डिंग 10 लाख रुपया और उसमें लिखेंगे हम इन प्रोग्रेस, यानी कि अभी पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। समझ में आया? 10 लाख रुपया खर्च करने से क्या हुआ कि आपका एक एसेट जनरेट हुआ 10 लाख रुपया का और यहाँ पे आप लिखेंगे इन प्रोग्रेस, अभी ये प्रोग्रेस में है, पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। साथ ही ये जो 10 लाख रुपया है, यहाँ समझिएगा बच्चों, साथ ही ये जो 10 लाख रुपया है इसे आप कैपिटल फंड में ट्रांसफर करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि ये 10 लाख रुपया कैपिटलाइज हो गया, इसकी मदद से आपने एसेट जनरेट कर लिया है, ठीक है। बाकी फंड में क्या हो रहा था कि आप एक्सपेंस कर दे रहे थे, वो खत्म हो जा रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि जितना भी आप एक्सपेंस कर रहे हैं उतना का आपका एसेट जनरेट हो रहा है, यानी कि ये कैपिटलाइज हो रहा है, ठीक है। तो इस 10 लाख रुपये को, ये जो 10 लाख रुपया है इसे हम क्या करेंगे, कैपिटल फंड में ऐड करेंगे। क्लियर है, समझ में आया? तो इस तरह से आपको इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप कमेंट कीजिएगा या फिर आप पीछे करके वीडियो को पीछे करके फिर से देखिएगा कि मैंने आपको क्या समझाया, ठीक है। तो इस तरह से आपको Fund Based Accounting करने हैं, ठीक है। तो I hope बच्चों कि आपको ये तीनों एग्जाम्पल अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगली क्लास में हम लोग इससे रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो कि टी एस ग्रेवाल के बुक से होगा। क्लियर है? तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है। Thank you for watching. Vande Mataram.